तो अभी तक सेल के अंदर हम जो पढ़ चुके हैं, हमने अभी पढ़ा बहुत सारे डिफरेंट अलग-अलग सेल ऑर्गेनेल्स के स्ट्रक्चर, उनके फंक्शन। कल जो हमने पढ़ा वो था लाइसोसोम। समझ में आया कि उसको सुसाइडल बैग क्यों बोलते हैं। इसके बाद फिर हमने पढ़ा mitochondriya और ये समझ में आया कि mitochondriya को power house of the cell क्यों बोलते हैं। तो एक एक करके सेल के सभी अलग-अलग कंपोनेंट, जिनको हम बोलते हैं सेल ऑर्गेनेल, हर एक कंपोनेंट को क्या बोलते हैं? सेल ऑर्गेनेल। वो हम कंप्लीट करते जा रहे हैं और हमको सेल समझ में आती जा रही है। चलिए तो आगे थोड़ा सा और बात करते हैं कि mitochondriya के अलावा और क्या होता है सेल में। तो हम बात करेंगे PLASTID। आज का जो सेल ऑर्गेनेल है उसका नाम क्या है? PLASTID। तो सवाल आता है सेल में कहाँ होता है, कैसा होता है और क्या करता है, यही चीज तो समझना है। तो चलिए फिर से बनाते हैं एक सेल और देखते हैं सेल में PLASTID कहाँ है। तो सबसे पहली बात, ये मैंने बनाई एक सेल, ठीक है, और ये बना दिया न्यूक्लियस, डबल मेम्ब्रेन वाला न्यूक्लियस। यहाँ हो गया साइटोप्लाज्म। अब तो आपको समझ में आता जा रहा है। अगर हम PLASTID की बात करें, PLASTID, तो ये PLASTID भी पाया जाएगा इसी साइटोप्लाज्म में, जैसे ये हो गया सेल ऑर्गेनेल है तो एक मेम्ब्रेन होगी इसके पास, मैंने एक मेम्ब्रेन बना दी यहाँ पे, साइटोप्लाज्म में तैरता हुआ पाया जाएगा। जैसे न्यूक्लियस के पास डबल मेम्ब्रेन थी, याद है ना, न्यूक्लियस के पास डबल मेम्ब्रेन थी, mitochondriya के पास भी डबल मेम्ब्रेन थी। ठीक ऐसे ही ये एक तीसरा कंपोनेंट है सेल का जिसके पास भी डबल मेम्ब्रेन होती है। इसकी जो अंदर की मेम्ब्रेन है वो भी कंटिन्यूअस ही होती है, इसमें mitochondriya का जैसा फोल्डिंग नहीं होता, ये बिल्कुल ऐसे ही है, सिंपल। और इसके अंदर भी कुछ ना कुछ फ्लूइड भरा हुआ है, ये भर दिया मैंने। इस फ्लूइड को हम बोलते हैं स्ट्रोमा। इसको क्या बोलते हैं? स्ट्रोमा।
mitochondriya पे दोबारा से जाओ, वहाँ पर mitochondriya में अंदर की मेम्ब्रेन में ऐसे फोल्ड थे जिनको हमने क्रिस्टी बोला था, याद आ गया होगा आपको। तो यहाँ पे ये मौजूद था इस तरह का, यहाँ पे तो कंटिन्यूअस है दोनों लेयर PLASTID में, ये mitochondriya है। और यहाँ पे जो फ्लूइड भरा था उसको हमने नाम दिया था मैट्रिक्स, उसको नाम दिया था मैट्रिक्स, इसको नाम दिया स्ट्रोमा। ठीक है, तो दो चीज तो क्लियर हो गई कि PLASTID और mitochondriya ये दोनों के दोनों डबल मेम्ब्रेन रखते हैं। पहली बात, डबल मेम्ब्रेन रखते हैं, न्यूक्लियस भी रखता है, वो तीसरा कंपोनेंट है, वो तो लगभग हर सेल में होता है। यहाँ पे भी mitochondriya लगभग हर सेल में होता है, लेकिन इसके साथ एक प्रॉब्लम है, PLASTID हर सेल में नहीं पाया जाता। ऐसा नहीं है कि हर सेल में PLASTID मिले। फिर किस सेल में मिलेगा? PLASTID मिलता है केवल और केवल ओनली इन PLANT CELL. अगर सेल किसी प्लांट की है तब ही PLASTID मिलेगा, नहीं तो ये एब्सेंट होता है। हम कह सकते हैं कि animal cell में, एनिमल भी तो सेल से मिलके बने हैं, प्लांट भी तो सेल से मिलके बने हैं, लेकिन प्लांट की सेल में PLASTID होता है, प्रेजेंट होता है, और एनिमल की सेल में PLASTID एब्सेंट होता है, नहीं मिलेगा एनिमल के पास। मतलब हम लोग एनिमल हैं, human beings, dog, cat, buffalo, elephant, we don't have any PLASTID. हमारी सेल के अंदर PLASTID नहीं है, लेकिन प्लांट की सेल के पास उसकी हर सेल में PLASTID मौजूद होता है। Each and every PLANT cell have PLASTID. Each cell, ध्यान देना मैं ईच सेल की बात कर रहा हूं, सबके पास होता है। तो क्या-क्या क्लियर हो गया कि पहली बात, अगर PLASTID है तो ये PLANT CELL में मिलेगा, PLASTID है तो ये PLANT CELL की साइटोप्लाज्म में मिलेगा, और इसके पास भी डबल मेम्ब्रेन होती है। तो यहाँ पे अगर ये मान लीजिए सेल है और मैंने इसके अंदर लिख दिया PLASTID, क्या आप बता सकते कि ये सेल एक प्लांट की है या एनिमल की? तो आप आसानी से बोलेंगे सर चूंकि इस सेल में PLASTID मौजूद है इसलिए ये एक प्लांट की सेल होगी। क्यों? क्योंकि एनिमल सेल में तो PLASTID होता ही नहीं है। तो सिंपल, अगर ये प्लांट सेल है, देखिए mitochondriya तो प्लांट में भी मिलता है, एनिमल में भी मिलता है। मैंने सपोज यहां पर एक और ऐसे ही बना दिया। अब इसके अंदर मैंने डबल मेम्ब्रेन ऐसे बनाई और इसके अंदर मैंने डबल मेम्ब्रेन ऐसे बना दी। क्या आप बता सकते हैं इनमें PLASTID कौन है और mitochondriya कौन है? तो जब भी आप mitochondriya बनाएं उसको ऐसे बनाना है, ये mitochondriya हो जाएगा बनाने का तरीका, और ये जो प्लेन आपने बना दिया ये आपका PLASTID हो जाएगा, और जो बीच में सेंटर में बैठा है वो आपका न्यूक्लियस हो जाएगा। ठीक है, एक तो ये चीज दिमाग में रखना है कि mitochondriya को हमेशा ऐसा बनाना है और PLASTID को ऐसा बनाना है। अब इस PLASTID के अंदर क्या होता है और ये क्या करता है, चलिए इसको समझते हैं PLASTID कैसा होता है। तो मैंने PLASTID को फिर से बड़ा करके यहाँ पे बनाया और इसमें मैंने दो मेम्ब्रेन लगा दी। ठीक है, कितनी मेम्ब्रेन? डबल मेम्ब्रेन। ये हो गई डबल मेम्ब्रेन। ओके, ये एक सेल थी, ये सेल का न्यूक्लियस है और उसके अंदर ये आपका ये वाला डायग्राम मैं बना रहा हूं। ये कैसा होता है, इसके अंदर जो फ्लूइड भरा है उसका नाम मैंने बता दिया, उसको बोलते हैं स्ट्रोमा। इसको क्या बोलते हैं? स्ट्रोमा। अब जब हमने स्ट्रोमा में देखा तो मेम्ब्रेन की बनी ट्यूबुलर स्ट्रक्चर इसमें बहुत सारी पड़ी हैं, एक के ऊपर एक। जैसे यहां पर ये ट्यूब जैसी थी मेम्ब्रेन, ये ऐसे याद आ रहा है आपको, ये मैंने गोल्जी कॉम्प्लेक्स बोला था ऐसे, लेकिन ये तो साइटोप्लाज्म में थी और न्यूक्लियस के पास में थी, ये गोल्जी कॉम्प्लेक्स था। ऐसी ही ट्यूब जैसी स्ट्रक्चर मेम्ब्रेन की बनी यहां पर एक दूसरे के पैरेलल पैरेलल पाई जाती है। एक पाइप ये हो गया, एक पाइप ये हो गया, ऐसे इसमें बहुत सारे एक के ऊपर एक ऐसे मेम्ब्रेन की ट्यूबुलर स्ट्रक्चर पाई जाती है स्ट्रोमा में तैरती हुई। ये मैंने बहुत सारी मेम्ब्रेन की ट्यूबुलर स्ट्रक्चर भर दी इसके अंदर, और ये भी आपस में जुड़ी हुई होती है। चलो इनको जोड़ दो, कहीं से भी जोड़ दो, इसको यहाँ से जोड़ दो, तो एक गट्ठर ये बन गया, एक ये बन गया, एक ये बन गया, ऐसे इसमें स्टैक्स ऑफ यूनिट होती है। ठीक है, इन सबको, ये जो इसमें मेम्ब्रेन की स्ट्रक्चर जो पड़ी हुई है, इन सबको मिलाकर हम बोलते हैं ग्रेना। इन सबको क्या बोलते हैं? ग्रेना। ग्रेना मतलब ग्रेन्स, ग्रेन्स मतलब कुछ सॉलिड आइटम। तो इस लिक्विड में जो मेम्ब्रेन का बना हुआ कुछ स्ट्रक्चर है उसको ग्रेना बोला जाता है, ग्रेना। ये स्ट्रोमा, स्ट्रोमा क्या है? वो लिक्विड वाला पार्ट। तो कह सकता हूँ कि PLASTID में दो कंपोनेंट होते हैं, एक को स्ट्रोमा बोलते हैं, एक को ग्रेना बोलते हैं। अब जो मैंने ट्यूब जैसी स्ट्रक्चर बनाई, एक्चुअल में ये स्ट्रक्चर भी डबल मेम्ब्रेन वाली होती है ऐसे, तो मैं इनको सबको डबल मेम्ब्रेन बना दूँ, ये सब की सब डबल मेम्ब्रेन वाली होती है। खुद PLASTID भी डबल मेम्ब्रेन का है तो ये भी डबल मेम्ब्रेन के। देखो कितना बढ़िया है, एवरीथिंग इज डबल। अरे वाह क्या बढ़िया है। चलो ये डबल डबल डबल। अब इनमें से मैं एक यूनिट को केवल निकालूं, इस पाइप को मैंने निकाला, एक ये ट्यूब जैसी स्ट्रक्चर को मैंने निकाला, इसको क्या कहते हैं? अकेली यूनिट को क्या कहते हैं? तो इसका नाम है थाइलेकॉइड। थाइलेकॉइड इसका मतलब ये हो सकता है कि जब बहुत सारी थाइलेकॉइड एक के ऊपर एक जब जमा हो जाती हैं तो ये ग्रेना बनाती हैं। Each unit of grana is called thylakoid. अब सर इतने नाम याद नहीं होंगे, आप बहुत ज़्यादा बता रहे सर, हम नाइन्थ के बच्चे हैं छोटे-छोटे, थोड़ा रहम करो। तो भैया इतना याद रखो कि ये PLASTID जो है वो डबल मेम्ब्रेन वाला है, इसमें दो कंपोनेंट हैं, एक ग्रेना और एक स्ट्रोमा। इतना तो याद रखना पड़ेगा। अब ये जो ग्रेना है, ठीक है, अब इस ग्रेना के अंदर कुछ कलरफुल केमिकल पड़ा रहता है, कलरफुल केमिकल इनके अंदर कलर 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 वाला मॉलिक्यूल पाउडर, जैसा आप गुलाल खेलते हैं ना, ऐसा केमिकल इसके अंदर भरा पड़ा है। और इन केमिकल को जो इन थाइलेकॉइड के अंदर है, मैं कहूँगा जो ग्रेना में जो कलर वाला जो केमिकल पाया जाता है, इस केमिकल को हम बोलते हैं पिगमेंट। इसको क्या बोलते हैं? पिगमेंट। पिगमेंट का मतलब ही होता है कलर।
इन ग्रेना में कुछ स्पेशल कलर के केमिकल पाए जाते हैं जिनको हम पिगमेंट बोलते हैं। अब ये पिगमेंट किस कलर के हैं, इनका कलर कैसा है, उसके आधार पे हम पूरे PLASTID को भी तीन टाइप में बांटते हैं। ऐसा PLASTID जिसमें हरे रंग का कलर है, ऐसा PLASTID जो बिल्कुल कलरलेस है, और जिसमें हरे रंग के अलावा कोई दूसरा रंग है, अदर कलर अगर है, तो ये आपके तीन तरह के PLASTID हो जाएंगे। अगर हरे रंग का इसमें पिगमेंट मौजूद है तो हम इस PLASTID को बोलते हैं क्लोरोप्लास्ट। क्लोरोप्लास्ट, क्लोरोप्लास्ट एक ऐसा PLASTID जिसमें हरे रंग का पिगमेंट पाया जाता है जिसका नाम होता है क्लोरोफिल। उस केमिकल का नाम है क्लोरोफिल। जो हरे रंग का केमिकल है उसका नाम है क्लोरोफिल, इसीलिए इस PLASTID को ही हमने बोल दिया क्लोरोप्लास्ट। और जिसमें वो कलर वाला केमिकल नहीं है, भाई जरूरी थोड़ी है हरे रंग का ही केमिकल मिले, ऐसा कोई गारंटी नहीं है। अब वो केमिकल अगर कलरलेस है तो फिर उसको बोलते हैं ल्यूकोप्लास्ट। ल्यूको, ल्यूको का मतलब व्हाइट, जो सफेद दिखता है, जो कलरलेस होता है, उसे बोलते हैं ल्यूकोप्लास्ट। ऐसा PLASTID जो कलरलेस होता है। और कुछ PLASTID होते हैं अलग कलर के, बस हरा नहीं होना चाहिए, जैसे येलो, रेड, ऑरेंज, कुछ भी कलर के अदर देन ग्रीन। अगर ऐसे PLASTID हैं तो उन क्लोरोप्लास्ट को, उन PLASTID को हम बोलेंगे क्रोमोप्लास्ट। ये तीन नाम आपको याद रखने हैं, आपकी बुक में है क्लास नाइन्थ में। चलिए दोबारा से देखते हैं। On the basis of pigment there are three type of plastid. Three type of plastid कौन कौन से? Number one chloroplast. If the plastid found in green colour. Leucoplast if chloroplast is colourless, leucoplast बोलेंगे। और अदर देन ग्रीन कोई डिफरेंट कलर है तो उसको हम बोलेंगे क्रोमोप्लास्ट।
और जैसे रंग का भी PLASTID है पूरी सेल हमको उसी कलर की दिखाई देती है, क्योंकि इसमें बहुत सारे जो PLASTID हैं सब में वो कलर भरा पड़ा है, हर PLASTID में कलर भरा पड़ा है। और जैसी सेल, जैसा PLASTID है ऐसी ही कलर की आपको सेल भी दिखाई देती है। आप जब प्लांट को देखोगे तो प्लांट के कुछ पार्ट हमको ग्रीन कलर के दिखते हैं। प्लांट के कुछ पार्ट हमको कैसे रंग के दिखते हैं? ग्रीन कलर के। मान लीजिए वो प्लांट है और प्लांट में जब हम अलग-अलग पार्ट देखते हैं, सपोज ये एक प्लांट है, हाँ, इसकी रूट है और यहाँ पर मान लीजिए ब्रांच आ गए और ये फ्लावर भी एक आ गया, ठीक है। अब जब हम फ्लावर की पीटल्स को देख रहे हैं तो वो कभी रेड दिखती है, कभी ऑरेंज दिखती है, अलग-अलग प्लांट में अलग-अलग होती है। हम कह सकते हैं कि इस फ्लावर की पीटल्स में जो सेल मौजूद हैं उनमें क्रोमोप्लास्ट मौजूद है। और जो हरे रंग की पत्तियाँ हैं जो ग्रीन दिख रही हैं, जिनका कलर ग्रीन है, सेल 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 पूरे ग्रीन कलर की दिख रही हैं, हम बोलेंगे उन सेल के अंदर क्लोरोप्लास्ट मौजूद है। और आप इसके पौधे की, अ, ये बार्क को हटा के, छाल को हटा के अंदर की सेल निकालेंगे तो व्हाइट कलर की दिखेंगी आपको। चाहे रूट में आप निकालो, आपने पोटैटो काट के देखा होगा, पोटैटो काटते तो अंदर से व्हाइट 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 सेल दिखती हैं आपको। तो वो जो व्हाइट कलर की सेल है उनमें मिलता है ल्यूकोप्लास्ट, कलरलेस। तो कुल मिला के एक ही पेड़ में तीनों तरह की सेल पाई जा सकती है और मिलती ही है। इसका मतलब हर प्लांट सेल में चाहे क्रोमोप्लास्ट मिले या ल्यूकोप्लास्ट मिले या क्रोमोप्लास्ट मिले, लेकिन PLASTID जरूर मिलेगा। PLASTID हर प्लांट सेल में होता है। अब ये काम क्या करते हैं PLASTID? एक्चुअल में जो ग्रीन कलर वाले हैं, जो ग्रीन कलर वाले जो हरी पत्तियों में पाए जाते हैं, वो सनलाइट को एब्जॉर्ब करते हैं और फोटोसिंथेसिस करवाते हैं। इसका मतलब क्या हुआ कि chloroplast is the cell organelle which help to make food by photosynthesis process. अगर जिस सेल के पास क्लोरोप्लास्ट नहीं होगा, हरे रंग का अगर नहीं होगा, तो वो फूड नहीं बना पाएगा। फूड बनाने के लिए क्लोरोप्लास्ट होना जरूरी है। आपने देखा होगा ज्यादातर पेड़ पौधों की पत्तियाँ हरे रंग की ही होती हैं, तभी वो फोटोसिंथेसिस कर पाती हैं। अब तुरंत से आपके दिमाग में आया होगा, सर कुछ पेड़ पौधों की पत्तियाँ तो हमने लाल रंग की भी देखी, ठीक है, वहां क्रोमोप्लास्ट ज्यादा है, लेकिन उन क्रोमोप्लास्ट के बीच-बीच में हरे रंग की छोटी-छोटी सेल होती जरूर है, तभी वो फोटोसिंथेसिस करता है। वहां पर भी हरा उसमें जरूर मिक्स होगा, लाल रंग की पत्ती में भी, तभी वो फोटोसिंथेसिस कर पाएगा, क्योंकि फोटोसिंथेसिस करने का काम केवल क्लोरोप्लास्ट का होता है। अब ये कलरफुल वाली क्या करेंगी, क्रोमोप्लास्ट का काम क्या है? देखो ये जितना कलरफुल होगा उतना ही अट्रैक्ट करेगा इंसेक्ट को, और इंसेक्ट अट्रैक्ट होके इस फ्लावर को पॉलिनेशन करेगा। पॉलिनेशन आपने पढ़ा होगा जूनियर क्लास में, pollination is a process by which pollen grain move to female part of the flower. अरे सर यही तो नहीं पढ़ा, समझ में नहीं आया था, क्लास सेवन्थ में था। तो भैया मैं आपको क्लास टेंथ में पढ़ाऊंगा कि पॉलिनेशन क्या होता है, ठीक है। लेकिन ये इंसेक्ट अट्रैक्ट होते इधर का रस चूसने आते हैं और वो इंसेक्ट इसके पास आते तो पॉलिनेशन करते हैं और फ्लावर से फ्रूट बन जाता है। तो ये भी काम का है कलर वाला। अब ये जो व्हाइट कलर का है जो स्टेम में रूट में मिलती है, ये क्या करता है? एक्चुअली इन सेल के अंदर जो PLASTID है बिना रंग वाला, वो फूड स्टोरेज करता है, फूड स्टोरेज करता है। उनके अंदर जो पेड़ फोटोसिंथेसिस से कुछ भी बनाएगा, फूड में उसके पास कार्बोहाइड्रेट होगा, प्रोटीन होगा, फैट होगा, उनको सेल के अंदर ही तो स्टोर करना है, इनका कोई थैला थोड़ी है इनके पास। हर सेल के अंदर वो PLASTID के अंदर उसको स्टोर कर देगा। इसका मतलब PLASTID क्या-क्या कर सकता है। एक PLASTID के फंक्शन अगर हम बात करें तो क्या-क्या कर सकता है। नंबर वन, क्लोरोप्लास्ट जो है वो फोटोसिंथेसिस करवाता है। नंबर टू, जो क्रोमोप्लास्ट है वो पॉलिनेशन में हेल्प करता है। और जो ल्यूकोप्लास्ट है वो फूड स्टोरेज में मदद करता है। अब जब आप नाइन्थ से इलेवेंथ में पहुंचोगे तो मैं बताऊंगा कि ल्यूकोप्लास्ट भी कौन सा फूड स्टोर कर रहा है, उसके आधार पर यह भी तीन तरह का होता है। अभी नाइन्थ में नाम बताऊंगा तो आप कंफ्यूज हो जाओगे। हाँ, केवल बोल देता हूं। अगर वो कार्बोहाइड्रेट स्टोर करता है तो एमाइलोप्लास्ट, अगर प्रोटीन स्टोरेज करता है तो एल्यूरोप्लास्ट, और अगर फैट स्टोरेज करता है तो इलियोप्लास्ट कहते हैं। अरे सर कंफ्यूज बैंड बज गई, कुछ नहीं, याद मत करो, बस इनको याद करो। Chloroplast, chromoplast, leucoplast, these are the three type of plastid. Plastid is a double membrane bound structure and plastid have two component, one is the grana, another is the stroma, and these are the function of plastid. That's all, sufficient. बस इतना ही याद करना है। चलिए तो आगे की कहानी शुरू करते हैं। लास्ट एंड फाइनल जो दिया है सेल के अंदर वो दिया है VACUOLE. VACUOLE, VACUOLE का मतलब एक ब्लैंक स्पेस, एक खाली जगह, ब्लैंक स्पेस। देखिए ये जो इतनी बड़ी सेल है इसमें लगातार बाहर से कुछ अंदर आ रहा है, फूड आ रहा है, ऑक्सीजन आ रहा है, हाँ, पानी अंदर आ रहा है, बहुत कुछ अंदर आता रहता है। क्या हर चीज की जरूरत हमेशा रहती है सेल को? ऐसा नहीं है। कई बार मान लीजिए इधर से फूड जा रहा है तो सेल को लगता है अरे यार फूड को बुला लो, लेकिन ये एक्स्ट्रा है, अभी इसकी जरूरत नहीं है, लेकिन फूड तो आ गया अंदर, उस बाद में जरूरत पड़ेगी। तो क्या करता है, एक छोटा सा मेम्ब्रेन का एक थैला सा रखता है ये, और जो भी एक्स्ट्रा मटेरियल है उसके अंदर वो डिपॉजिट कर लेता है। कोई भी जो एक्स्ट्रा है उसको यहां पर इकट्ठा कर लेता है, और सेल को जब जरूरत पड़ेगी तो उसमें से फिर निकाल भी लेगा। मान लीजिए साइटोप्लाज्म में पानी बहुत ज्यादा आ गया, मान लीजिए पानी आ गया, तो पानी को भी बंद कर लेगी ना थैले में, एक्स्ट्रा पानी इसमें आ जाओ, यहां पे रहेगा, जब जरूरत पड़ेगी हम निकाल लेंगे इसमें से। तो एक तरह का जैसे घर में एक स्टोर रूम होता है, कोई भी एक्स्ट्रा सामान हम उस रूम में पटक देते हैं और जब जरूरत पड़ती है उसमें से निकाल लेते हैं। ठीक ऐसे ही हर सेल के पास एक खुद का छोटा सा मेम्ब्रेन से बना हुआ एक सैक लाइक स्ट्रक्चर, एक थैला जैसा एक सेल ऑर्गेनेल होता है जिसे हम VACUOLE कहते हैं। तो क्या हुआ vacuole? Vacuole is a sac like structure which found distributed in the cytoplasm of the cell. It works like a storeroom. Additional component, additional material can be stored in these sac. कुछ भी एक्स्ट्रा जो है वो इन थैलों के अंदर सेल इकट्ठा करके रख लेती है। अब देखिए ये जो मेम्ब्रेन है वो चीज को अंदर भी आने दे रही है और चीज को बाहर भी जाने दे रही है।
हाँ, तो ये कुछ अलग है ये मेम्ब्रेन। अभी तक जितनी भी मेम्ब्रेन पड़ी वो तो सेमी परमेबल टाइप की थी, लेकिन ये तो आवश्यकता के हिसाब से अलाउ करती है किसी भी चीज को। इस मेम्ब्रेन का नाम कुछ अलग देना पड़ेगा। हमने इस मेम्ब्रेन का नाम दिया टोनोप्लास्ट। टोनोप्लास्ट, पी इसमें लगा देते हैं, साइलेंट होता है, बोलते नहीं है, लेकिन टोनोप्लास्ट, ये आपका टोनोप्लास्ट कहलाती है। मेम्ब्रेन का नाम कई बार एग्जाम में पूछते हैं कि VACUOLE की मेम्ब्रेन को क्या कहते हैं, आंसर आना चाहिए VACUOLE की मेम्ब्रेन को टोनोप्लास्ट बोलते हैं। ठीक है, समझ में आ गया होगा आपके। एक जस्ट एक स्टोर रूम के जैसे है। अब देखिए कुछ स्पेशल VACUOLE के बारे में बताऊं, जैसे अमीबा है। अमीबा में जब फूड अंदर आता है, फूड अंदर आता है तो वो भी एक VACUOLE में बंद हो जाता है, इस तरह से मैंने आपको समझाया था। तो ये VACUOLE जिसमें फूड बंद होता है, ये भी तो एक थैला है, इसको बोलते हैं फूड VACUOLE। अमीबा जैसे एनिमल में मिलता है अमीबा। एक और होती है कॉन्ट्रैक्टाइल VACUOLE। कॉन्ट्रैक्टाइल VACUOLE ये जनरली एक्स्ट्रा वाटर को स्टोर करती है। अगर मान लीजिए इस अमीबा में ज़्यादा पानी अंदर आ गया तो वो उस थैले में बंद कर लेती है एक्स्ट्रा पानी को, और बाद में यहाँ जाके फूट जाती है, पानी बाहर चला जाता है। तो एक्चुअली ये एक नाम मैंने बताया, याद हो जाए तो ठीक, नहीं तो परेशान मत होना। कॉन्ट्रैक्टाइल VACUOLE केवल वाटर एक्स्ट्रा आता है तो उसको बाहर करने में मदद करती है। ठीक है, ये कुछ स्पेशल VACUOLE हो गई। अब थोड़ा सा और स्पेशल देखिए, इस VACUOLE का साइज कितना बड़ा होता है। ये मान लीजिए मैंने एक PLANT CELL बनाई, ये मैंने क्या बनाई, एक PLANT CELL, मैंने लिख दिया नीचे PLANT CELL, और ये मैंने एक बनाई ANIMAL CELL। ठीक है, इस पे नाम नीचे लिखा ANIMAL CELL। तो देखिए अगर हम VACUOLE की बात करें तो PLANT CELL में मैक्सिमम स्पेस बहुत ज्यादा ये VACUOLE ही ले लेती है, ये पूरी की पूरी VACUOLE है। और यहां पर जो VACUOLE है, बीच में तो न्यूक्लियस है, ये तो न्यूक्लियस है, और यहां छोटी-छोटी VACUOLE पाई जाती हैं, ज्यादा बड़ी-बड़ी नहीं होती लेकिन बहुत सारी होती हैं। यहां एक ही VACUOLE है लेकिन बहुत बड़ी है। सर इसका न्यूक्लियस किधर गया? अरे जब VACUOLE इतनी बड़ी है तो इधर सरक गया ना, वो साइड में आ गया न्यूक्लियस, और ये इसका साइटोप्लाज्म हो जाएगा। देखो ये साइटोप्लाज्म हो गया और न्यूक्लियस को भी साइड में कर दिया उसने, ये साइटोप्लाज्म है।
और न्यूक्लियस हो गया साइड में। ये न्यूक्लियस है, ये vacuole बहुत बड़ी होती है लेकिन सिंगल होती है। तो हम ये कह सकते हैं कि प्लांट सेल में single and large vacuole found, and due to the large vacuole nucleus generally found near the cell membrane, not in the center. लेकिन यहां many small size vacuole found and nucleus found in the center. Nucleus कहां होता है? सेंटर में होता है। तो ये जब हम प्लांट और animal cell का डिफरेंस पढ़ते हैं तो वहां पे ये बहुत काम आएगा आपके। जब कभी भी आपसे पूछा जाए what are the difference between plant cell and animal cell, तो देखिए मैंने बहुत कुछ समझाया। नंबर वन, प्लांट सेल के पास सेल वॉल होती है। प्लांट सेल के पास सेल वॉल होती है, मैंने बताया था। नंबर टू, प्लांट सेल के पास PLASTID भी होगा जो फोटोसिंथेसिस करता है, PLASTID भी होता है। यहां सेल वॉल भी नहीं होती, PLASTID भी नहीं होता। यहां पर vacuole सिंगल होती है और लार्ज होती है। यहां पर vacuole बहुत सारी होती हैं लेकिन स्मॉल साइज की होती है। यहां पर न्यूक्लियस साइड में पाया जाता है और यहां न्यूक्लियस सेंटर में पाया जाता है। अगर इतने डिफरेंस आपको याद हो गए तो बहुत है, बाकी तो डिफरेंसेज की कमी नहीं है, बहुत सारे डिफरेंसेज हम और भी काउंट कर सकते हैं, लेकिन क्लास नाइन्थ में अगर इतना समझ में आया, I think it is sufficient. तो इस तरह से आपका chapter होता है खत्म। लगभग हर कंपोनेंट को हम समझे, कहाँ मिलते हैं, क्या करते हैं, कैसे होते हैं, एक प्रोकैरियोटिक सेल और यूकैरियोटिक सेल में क्या डिफरेंस है, एक प्लांट सेल और animal cell में क्या डिफरेंसेज है, बस यही आपको आना चाहिए। और इस तरह से आज मुझे लग रहा है कि आपको टॉपिक क्लियर हो गया होगा और हमारा ये chapter भी आज कंप्लीट।